सब्सक्राइब कीजिए Techno Vikash चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, Techno Vikash चैनल में आपका फिर से स्वागत है और मैं हूं विकास। तो दोस्तों आज का वीडियो जो है वो थोड़ा स्पेशल है। ये सरकार की एक नई योजना की जानकारी लेके आया है वीडियो। मैं आपको बताने वाला हूं लाडली लक्ष्मी योजना के बारे में। इस योजना के तहत आपकी बेटी को पढ़ने के लिए रुपए मिलेंगे और जब आप अपनी बेटी की शादी करते हैं तो सरकार आपको 1 लाख रुपए देगी। तो इस योजना का आप online आवेदन किस तरीके से कर सकते हैं वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों मैं बताऊं, ये मध्य प्रदेश की योजना है और इस तरीके की योजना जो है वो अलग-अलग प्रदेशों में चलती रहती है, जिनके ऊपर मैं वीडियो जो है अपने चैनल पे बनाता हूँ। फ्रेंड्स, गूगल ओपन कर लें और गूगल पे जाकर के सिंपली लिखें लाडली लक्ष्मी योजना और से लिखने के बाद आपके सामने एक लाडली लक्ष्मी योजना डॉट कॉम आएगा और उसके ऊपर में आपको लाडली लक्ष्मी योजना जो है वो hindi में लिखा हुआ दिखेगा। तो आपको सिंपली इस वेबसाइट को ओपन करना है और ओपन करने के बाद आपके सामने जो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सरकार जो है इसके पूरे डिटेल्स को आप पढ़ सकते हैं कि राशि का प्रदाय, ठीक है। तो योजना अंतर्गत बालिका के नाम से पंजीकरण के समय से लगातार पाँच वर्षों तक रुपए छः छः हजार मध्य प्रदेश लाडली लक्ष्मी योजना निधि में जमा किए जाएंगे, अर्थात कुल राशि रुपए आपको तीस हजार बालिका के नाम से जमा किए जाएंगे, ठीक है। और बालिका के कक्षा छह में प्रवेश लेने पर दो हजार, कक्षा नौ में प्रवेश लेने पर चार हजार और कक्षा ग्यारहवीं में प्रवेश लेने पर छह हजार रुपए और बारहवीं कक्षा में प्रवेश लेने पर छह हजार रुपए ई पेमेंट के माध्यम से किया जाएगा। अंतिम भुगतान रुपए 1 लाख बालिका के आयु 21 वर्ष होने पर तथा कक्षा बारहवीं परीक्षा में सम्मिलित होने पर भुगतान की जाएगी, किंतु शर्त यह होगी कि बालिका का विवाह जो है वो 18 वर्ष से पूर्व न हो। तो ये सही बात है। और मैं जल्दी जल्दी से बता देता हूँ कि हम लोग इसके लिए online आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो आप इस वेबसाइट के ऊपर में देख सकते हैं आवेदन लिखा हुआ है, उस पर आपको क्लिक करना है सिंपली। और क्लिक करते ही एक हमारा नया पेज ओपन होगा और यहाँ पे आपको तीन तरीके से आवेदन का आपको दिखाया जाएगा कि आवेदन लोक सेवा प्रबंधन द्वारा, आवेदन जन सामान्य द्वारा और आवेदन आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के माध्यम से परियोजना कार्यालय में। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है कि आपको अगर खुद से करना है तो आवेदन जन सामान्य द्वारा से आपको करना होगा, इस पे क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि मैं मध्य प्रदेश का मूल निवासी हूँ, तो आपको यहाँ पे चुनना होगा, हाँ करना होगा। मैं आयकर दाता हूँ, अगर आप इनकम टैक्स देते हैं तो आपको यहाँ पे हाँ करना होगा, नहीं तो नहीं कर दें। और उसी तरीके से किस बालिका हेतु आवेदन किया जा रहा है कृपया चुने, प्रथम व द्वितीय। ये जो योजना है इसका लाभ जो है आपके दो बेटियों तक सीमित है, मतलब कि आपके तीसरी बेटी को इसका लाभ नहीं मिलेगा। और बालिका का पंजीयन आंगनबाड़ी में कराया जा चुका है तो यहाँ पे आपको चूज करना है, अगर कराया जा चुका है तो हाँ में और नहीं तो नहीं में। और उसके बाद आप यहाँ पे आपको सिंपली टिक लगाना होगा और जानकारी सुरक्षित करें, आपको सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपका एक इस तरीके का फॉर्म ओपन होगा और यहाँ पे आपको सिंपली भरना है जिला जो है आपका क्या है तो यहाँ से चूज़ कर लें। उसके बाद परियोजना, तो किस परियोजना के तहत है आपका उसको यहाँ पे आपको चूज़ करना होगा, ठीक है। और उसी तरीके से आप मतलब यहाँ पे अपना बालिका का नाम दे दें, उसके ठीक नीचे उसका उपनाम दें और बालिका की जन्म दिनांक क्या है उसे आपको यहाँ पे डालना होगा। और आपको उसके ठीक नीचे बताना होगा कि आपका बालिका का जो जन्म है वो कहाँ हुआ है, घर पर हुआ है, अस्पताल में हुआ है या फिर अन्य है, ठीक है। उसके बाद है बालिका की माता का नाम, बालिका की माता का उपनाम, बालिका की माता की आयु, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना होगा बालिका के पिता का नाम, बालिका का पिता का उपनाम, बालिका का पिता की आयु। और यहाँ पे आपको डालना होगा बालिका की माता का आधार क्रमांक, फिर है बालिका के पिता का आधार क्रमांक और उसके ठीक नीचे है बालिका के भाई बहनों की संख्या, आपको यहाँ पे दर्शाना होगा आपके फैमिली मेंबर्स में कितने लोग हैं। और उसी प्रकार से इसके नीचे है आवेदन की वर्ग, परिवार के आय के स्रोत, मतलब कृषि है या फिर जो भी है, यहाँ पे आपको इसमें से एक चूज करना होगा। और परिवार बीपीएल है या फिर बीपीएल नहीं है तो यहाँ पे आपको हाँ और ना में टिक लगाना होगा। उसी तरीके से परिवार नियोजन किस किसने अपनाया है, परिवार नियोजन अपनाने की दिनांक, परिवार नियोजन कितने बच्चों पर अपनाया गया, ठीक है। और उसके नीचे है बालिका का टीकाकरण कराया गया है, उसमें हाँ और ना में आपको जवाब देना जवाब देना है। उसी तरीके से आपको यहाँ पे जो है अपना पत्राचार हेतु जानकारी देनी होगी, आपका सारा डिटेल जो है आपको यहाँ पे फिल करना होगा। मोहल्ला है जैसे कि मकान संख्या, गली, आंगनबाड़ी, किस आंगनबाड़ी में आपका घर पड़ता है, ग्राम क्या है, वार्ड क्या है, विकास खंड क्या है, तहसील क्या है, विधानसभा क्षेत्र क्या है, पिन कोड क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, लैंडलाइन नंबर क्या है, ईमेल आईडी क्या है। और उसी तरीके से आपको यहाँ पे बालिका का टीकाकरण जो है, कच्चा चिट्ठा जो है वो आपको आ, उसका फ़ोटो खींचना है और सिंपली यहाँ पे उसे अपलोड कर देना है। यहाँ पे इस तरीके का बॉक्स ओपन होगा और जहाँ पे भी आपका उस तरीके का जो फाइल है आप सिंपली यहाँ पे उसे ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से आपका परिवार नियोजन का प्रमाण पत्र यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा, फ़ोटो खींच के या फिर स्कैन करके आप डाल सकते हैं। बालिका का माता पिता के साथ फ़ोटो वो डालना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ये नहीं करते हैं तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। जितने भी सेक्शन में आपको आप डॉक्यूमेंट अपलोड करने के जो मेनू दी गई है, अगर आप एक भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करते हैं तो आपका जो ये एप्लीकेशन है वो रद्द कर दिया जाएगा। उसके बाद मूल निवासी स्थानीय वो आपको यहाँ पे डालना है। बालिका का जन्म प्रमाण पत्र वो आपको यहाँ पे जो है अपलोड करना है। और उसके बाद यहाँ पे ये जो दर्शाया जा रहा है कोड टाइप करें तो आपका जो ये कोड है ये सब फिल करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस कैप्चा को एंट्री करना होगा और जानकारी सुरक्षित करें, बस आपको इतना ही करना है। और इतने करने के बाद आपका एक प्रिंट निकलेगा और उस प्रिंट को लेकर वहाँ के ऑफिस में जाना है और उसे वहाँ पे पास करवाना है। और इसके बाद जब आपकी बेटी सिक्स क्लास में पहुँच जाएगी तो दो हज़ार रुपये आपको उस समय मिल जाएंगे। और उसके बाद जब आपकी बेटी नाइन्थ में चली जाएगी तो आपको छः हज़ार रुपये मिलेंगे। उसी तरीके से आपको इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में जो भी पैसे हैं छः छः हज़ार रुपये करके आपको मिलेंगे। और इसी तरीके से 21 साल पूरे होने के बाद आपको 1 लाख रुपए मिल जाते हैं अपनी बेटी के शादी के लिए। तो फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि ये काफ़ी अच्छी योजना है, ये आप इसमें सिंपली आवेदन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसी टाइप की वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो दोस्तों, मिलता हूँ नए वीडियो में नए टिप्स और टेकी न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day. Subscribe कीजिए Techno Vikash चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।